हिस्लाप एजुकिशन सोसाइटी द्वारा संचालित हिस्लाप महवीद्यालिक के वनसपति शास्त्रव विपाकियों से 7 दिसंबर से 22 सिया पुष्प प्रदर्शनी का आईजन क्या और इस बार भी पुष्प प्रदर्शनी का आईजन क्या जा रहा है जिसमें 14,000 फूलतारी बहुते शामिल है। बास्केटबॉल कोट में जो है। है डॉक्टर मौश्मी भवाल उनके लीडर्शिप के अंडर होता है और इस साल जैसे कि आप जानते हैं मौसम बहुत खराब रहा ऑक्टोबर एंड दिवाली तक बारिश हुई तो इस साल हमारे लिए ऐसे डपार्टमेंट बहुत मुश्किल रहा इन पौधों को जंदा रख इनको बचा के रखना इनको हेल्दी रखना क्योंकि कीड़े ऐसे मौसम में कीड़े लगने की बहुत प्रॉब्लम होती है तो उसके बावजूद हमने ये शो इस बार वी हाव मेड़ेटर रियालिटी हमारे लिए खुद अपने आप में बहुत बड़ी अचीवमेंट हमने परंपरा तूटने नहीं दी तो ये एक बात है और स्टूडेंट का एक बहुत बड़ा इसमें योगदान रहता है स्टूडेंट पार्टिसपेशन रहता है और जैसा कि आप देख रहे होंगे वॉलेंटियर्ज हैं हमारे हर तरफ एक स्टूडेंट का सिटन ड्रॉ कॉंप लब करें वो प्लांट्स काराख रखाव सीखें और उनको डिस्ट्रॉइन ना करें तो यह हमारा में नेम है स्टूडेंट को इंवाल्व करके यंग जेनरेशन में नेचर के प्रती लव इंस्टिल करने थंडी के मौसम में खिलने वाले फुल प्रदर्शनी का आकरशन होत पुश्प प्रदर्शनी का आउजन किया गया है साथ दिसम्बर से यह पुश्प प्रदर्शनी दो दिन चलने वाली है जिसमें 14,000 से जादा फूल दार पौदो का यहां पे प्रदर्शनी लगाई गई है और हम देख पार है हमारे बाजू में यहां किस तरह से डेकोरेट देकोरेट किया गया है विविद प्रकार के हमें फूल दारी पौदे जो है यहां दिखाई दे रहे है और बड़ी मात्रा में अलग-अलग जो है हमें फूलो की प्रदर्शनी में 14,000 से जादा फूलो का यहां समावेश किया गया है कैमेरा पर संसुभष बुटले के साथ में एक शीतिजा देशमुक इन बीसीन नीज नाखपूर